नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही नहीं एयरफोर्स का ए थर्टी टू जो मिसिंग है, जो एक तरह का छोटा ट्रांसपोर्टर जो एयरक्राफ्ट था, दोस्तों उसके तरफ से एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है कि जो ए थर्टी टू का जो एस ओ एस सिग्नल होता है, जो सिग्नल यूनिट होती है, वो चौदह साल पुराना था। तो आप सोच रहे होंगे कि बड़ी खबर क्यों है। बड़ी खबर यह है कि आपने 2014-15 में इसे तीन हज़ार करोड़ रुपए खर्च करके आपने इसे पूरा अपग्रेड करवाई थी पूरी फ्लीट को इसकी। इसके बावजूद भी, और दूसरी बात, ये चीन की सीमा पर तैनात था। चीन की सीमा भारत के लिए बहुत संवेदनशील, जो हमसे बहुत ज़्यादा पावरफुल है, उसकी सीमा पर आपने ऐसे एयरक्राफ्ट तैनात किए हैं जिनके सिग्नल, जो एस ओ सिग्नल भेजने वाली कुछ यूनिट ही नहीं चलती। हालांकि अभी तक इसके बारे में बस इतनी निकल रहा है कि और साथ एक नई अपडेट भी निकल के आई है कि इंडियन एयरफोर्स के साथ साथ नेवी भी इसके सर्चिंग अभियान में लग गई है। अभी भी जो एयर, एयर जो एयरफोर्स की तरफ से जो न्यूज़ आई है कि वो सारी रात सर्च करेंगे, आज भी रात को भी सर्चिंग अभियान, क्योंकि पहले रात को सर्चिंग अभियान ही चलाए गए थे, क्योंकि जो जंगल था बहुत घना है, आपको पता नहीं चलता कहाँ क्या हो रहा है। दूसरी बात, जैसे कि कहीं कोई एयरक्राफ्ट अगर क्रैश हुआ तो उसका धुआं निकलता है, जिससे कि उसके बारे में काफ़ी कुछ हिंट मिल जाता है। जो ट्राइब, लोकल ट्राइब होते हैं, वह बता देते हैं कि वहाँ धुआं निकला। लेकिन वहाँ पर वर्षा बने, जब वहाँ पर बारिश बहुत होती है तो वहाँ पर आप पता नहीं लगा सकते, धुआं अगर होगा भी तो वो ख़त्म हो जाएगा जल्दी, तो उसके बारे में आप पता लगाना बहुत मुश्किल काम है। दूसरी बात, बहुत ही वास्ट जंगल है, मतलब कि वहाँ पर जो लोकल ट्राइबल भी है कई किलोमीटर के फासले पर रहते हैं, और कहीं शोर भी हुआ होगा धमाके वगैरह का तो पता नहीं चला होगा। हालांकि हम उम्मीद करते हैं, प्रार्थना करते हैं कि कोई क्रैश ना हुआ हो। तो अब आते हैं अपने मेन मुद्दे पे। मेन मुद्दा ये है कि आपने तीन चार हज़ार करोड़ रुपए खर्च किए। दोस्तों, सवाल उठाना उठाना चाहिए हमें, क्योंकि आप कहते हो कि हम अढ़ाई मोर्चे की लड़ाई के लिए तैयार हैं, लेकिन कैसे तैयार हैं? अभी एस ओ एस सिग्नल की कमी निकल के बाहर आई है, आगे पता नहीं क्या निकल कमी निकल के बाहर सामने। आपको बता दूं, ये कंपनी एंटोनोव बनाती है An 32, ये वर्ल्ड के मोस्ट सिक्योर मतलब कि इनके जो क्रैश होने की आप देखिएगा जो मिराज है वो भी आपके हर महीने कुछ ना कुछ गिरता ही रहता है। साल में जो एयरफोर्स बताती है नौ से दस उनका एवरेज उनके क्रैश होने के चांसेस रहते हैं जो मिग भी। लेकिन एंटोनोव उन्नीस सौ चौरासी से भारतीय सेना में है और मुश्किल से तीन से चार बार इसे क्रैश हुआ, और पिछले दो सालों में दो क्रैश हो गए। इससे पहले एक जो पोर्ट ब्लेयर से चला था हमारा, जो इंडिया आ रहा था, वो क्रैश हो गया था, आज तक उसका कुछ पता नहीं चला उसका। लेकिन इसका पता चल जाएगा क्योंकि इंडिया आर्मी वहाँ पर जो जिस एरिया में मतलब कि लापता हुआ है, वहाँ पर हमारे बहुत सारे सैटेलाइट हैं जो मतलब कि चीन पर मॉडरेट उसकी निगरानी करने के लिए रहते हैं, इसलिए वहाँ पता लग जाएगा। जो सी होता है उसमें थोड़ा डिफिकल्ट रहता है, क्योंकि जो मलबा होता है वो आसपास पानी में बहकर एक जगह से दूसरी जगह बहुत दूर तक जा सकता है, लेकिन यहाँ एक ज़मीन पे हुआ है तो पता लगाना काफ़ी आसान है, सैटेलाइट से पता चल जाएगा एक दो दिन में।
तो अगर आप, अगर आपको बताऊँ कि इस पर तीन से चार हज़ार करोड़ रुपए आपने खर्च किए हैं, लेकिन जो उसका आपको पता चलता है कि जनाब इसका तो जो एस सिस्टम क्या होता है कि जैसे कि अगर कहीं कोई एयरक्राफ्ट में प्रॉब्लम होती है, कई जगह ये ऑटोमेटिक होता है, कई जगह मैनुअल होता है। ऑटोमेटिक मतलब कि कोई भी मतलब ये क्रैश होने वाला है, कुछ दिक्कत है तो ऑटोमेटिकली एस सिग्नल भेज देता है एयरफोर्स को कि जनाब ये एयरक्राफ्ट में दिक्कत है और ये वहाँ पर आप अपनी टीम भेजिए राहत और बचाव कार्य वाली। लेकिन और कई जगह मैनुअल होता है मतलब कि अगर पायलट को लगता है कुछ दिक्कत है, हमें निकलना ही पड़ेगा जेट से तो वो एस भेज देते हैं। लेकिन इसमें तो कुछ है ही नहीं। अगर आपको कहीं कभी खुदा न खास्ता युद्ध होता है तो आप क्या करोगे? आप ये बताइए, आप अपने पायलट्स को कैसे बचाओगे? किसी भी आर्मी के लिए पायलट बहुत कीमती होते हैं। आप फाइटर जेट दूसरा ले सकते हो, लेकिन पायलट बनाने में आपको कई साल लगते हैं, कई ट्रेनिंग लगती है, पाँच से छः लाख डॉलर से भी ज़्यादा लगते हैं एक पायलट को ट्रेन करने में, और उसकी जान कितनी कीमती होती है।
रही बात चाइना के एंगल की तो मुझे नहीं लगता ना ही किसी और को लगता है कि यार कि जो जितने भी डिफेंस एक्सपर्ट है सब कह रहे हैं कि चाइना का एंगल नहीं हुआ, क्योंकि ये एक छोटा ट्रांसपोर्ट टाइप का एक एयरक्राफ्ट था तो इसकी कोई ऐसी टेक्नोलॉजी भी नहीं थी कि जिसे चाइना जानना चाहता हो।
आप ये सोचिए।
और वैसे भी एंटोनोव के ही बहुत सारे एयरक्राफ्ट चाइना भी यूज़ करता है। और ये एक सिंपल सा, और रही बात चाइना वैसे ही बहुत दुनिया में फंसा पड़ा है, कहीं उसके बहुत सारे डिस्प्यूट चल रहे हैं। और रही बात यूएस के साथ वो उलझा हुआ है तो वो इस गलती नहीं करेगा और उसे पता है कि अगर उसने ऐसा कर किया भी है, भारतीय एयरक्राफ्ट को गिराया या पकड़ा उसे, जो भी किया तो वो ऐसा कर नहीं सकता क्योंकि जो हमारे इसरो के जो पावरफुल सैटेलाइट हैं इस टाइम पे बहुत, उसका आसानी से पता लगा लेंगे।
इसमें आठ क्रू समेत तेरह लोग सवार थे। लेकिन अब आप बताइए कि जब आपके पास इतना मॉडर्न, इसके जो मतलब कि भारत ही नहीं, अगर जहाँ भी देश में जो एंटोनोव का ये एयरक्राफ्ट काम करते हैं अलग अलग दुनिया के सबसे जो बड़ा ट्रांसपोर्टर जो एयरक्राफ्ट है वो भी एंटोनोव का ही है। इसके क्रैश होने के चांसेस बहुत कम रहते हैं। एक्सीडेंट कहीं बहुत ही ज़्यादा अगर कोई मानो कुछ त्रुटि होती है, उस दौरान ही क्रैश होता है, कुछ प्रॉब्लम आती है, बड़ा ही सेफ़ है। इसलिए ही इंडियन आर्मी ने कंटिन्यू इसे खरीदते हैं और करीबन 400 मिलियन डॉलर में इसका अपग्रेडेशन हुआ था, करीबन तीन हज़ार करोड़ में। तो अब देखते हैं इसके, जैसे ही इसके बारे में कोई अपडेट आती है मैं आपको बताऊंगा। हालांकि मैं कल इस पर वीडियो बनाने वाला था, लेकिन कल मेरा फ़ोन ख़राब हो गया दोस्तों। अब मैं अपने दोस्त के एक लैपटॉप से बना रहा हूँ वीडियो और तब आप तक पहुँचा रहा हूँ पूरी न्यूज़। आपको पूरी समय पर अगली न्यूज़ भी मिल जाएगी, आप टेंशन मत लीजिए। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको मेरी मेहनत लगती है अगर कि मैं कर रहा हूँ तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर पसंद आए तो डिसलाइक करिए और चैनल को कमेंट करके बताइएगा जरूर आपने मतलब कि आपको वीडियो अच्छी क्यों नहीं लगी, और लाइक किया तो फिर भी बताइएगा आपको अच्छी क्यों लगी, और अपने थॉट जरूर दीजिएगा आज कमेंट सेक्शन में आपको क्या लगता है किस किस में खामी रही इस एयरक्राफ्ट की, जो इतना सेफ माना जाता है दुनिया में, इसके बावजूद इसमें इतनी मतलब कि भारत में ही इतने क्रैश क्यों हो रहे हैं इसके, आप बताइएगा ज़रूर। मैं आपके इंतज़ार करूँगा आपके कमेंट का। चलिए दोस्तों वीडियो ख़त्म करते हैं आज, आज के लिए इतना ही। Thank you very much for watching video.